एक स्टॉक ने दिया 320% का रिटर्न सिर्फ 10 महीने में और दूसरे ने 233% का रिटर्न, वो भी सिर्फ 5 महीने में। मतलब एक शेर तो दूसरा सवा शेर। अब आप सोच रहे हो कि मैं इनकी बात क्यों कर रहा हूं, या आप ये भी कह सकते हो अरे सर जी ये इतने रिटर्न के बाद क-, आप बता रहे हो, गलत बात है ना। नहीं, आपके सामने सबूत है और आपके सामने खुला हुआ है हमारा यूट्यूब का मेंबरशिप, और जो लोग मेंबरशिप से जुड़े हुए हैं उन्हें पता है 760 रुपए के ऊपर इस शेयर को बताया था। और
अगर इस स्टॉक की बात करें तो कल इसने हाई लगाया है चौदह सौ आठ रुपए का और आज ट्रेड कर रहा है तेरह सौ अठारह पर।
और हमारे देने के सिर्फ और सिर्फ डेढ़ महीने के अंदर में। तो आप कंप्लेन नहीं कर सकते हैं कि हमने बताया नहीं, आप जुड़े हुए नहीं हैं, अलग बात है। और जिन लोगों का डीमेट अकाउंट हमारे साथ ओपन है उनका भी प्रूफ आपके सामने है कि 1000 के ऊपर हमने ये शेयर बताया था और 1000 से बारह सौ उनचास बनाया। तो यानी हम सबको खुश करते हैं जो प्रॉपर फॉलो करते हैं, चाहे वो हमारे यूट्यूब मेंबरशिप से जुड़े हों या हमारे साथ डीमेट अकाउंट ओपन किया हुआ हो। लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप भी जुड़ जाइए, बहुत फायदा मिलने वाला है ऐसा ही अनलिमिटेड। बट अब सवाल है कि सर चलो ये भी बात मान लिया तो और कितनी रैली करेगी, कुछ ऐसा भी कहानी है क्या? बस यही तो कहानी है और यही कहानी तो बताने आया हूं। लेकिन इस कहानी बताने से पहले मैं एक प्रॉमिस करना चाहता हूं। वो प्रॉमिस ये है कि इस वीडियो को देखने के बाद आपका इन्वेस्टिंग के प्रति नजरिया बदल जाएगा, इसकी मैं गारंटी दे सकता हूं। गारंटी क्यों दे सकता हूं, उसको पहले स्क्रीन पे दिखाता हूं, जिससे आपका इंटरेस्ट बहुत अनदर लेवल पे चला जाए और शरीर में गूजबम्स भी आ जाए। ये स्टॉक अगर देखते हो आपके स्क्रीन पर तो 166 से जब जबरदस्त रैली चली तो 917 तक गया था। हम लोग इससे पहले भी इस स्टॉक की वीडियो बना चुके थे जब ये ढाई सौ तीन सौ रुपए के ऊपर चला था और 900 रुपए तक गया। उसके बाद क्या हुई, इस स्टॉक में गिरावट शुरू हुई और गिरावट होके ये स्टॉक 400 रुपए तक आया। जब ये 400 के पास आया तब भी हमने वीडियो बनाई जहां पर हमने बताने की कोशिश की कि कंपनी में कोई खराबी नहीं आई है, कंपनी में कोई दिक्कत नहीं आई है, सिर्फ एक होता है वैल्यू और ओवर वैल्यू का कहानी होना और बीच-बीच में थोड़ी चीजें अप एंड डाउन चलती है, तो वो अप एंड डाउन की कहानी में ही स्टॉक में करेक्शन है। बट हुआ क्या था, इस शेयर को लोगों ने सिर्फ हाई पर खरीदा बिना जाने समझे, और उसके बाद जब गिरावट हुई तो वो फंस गए और उन्होंने कहा फालतू शेयर है, बकवास शेयर है। हम इसी सोच को बदलना चाहते हैं। कहानी हम यहीं पर नहीं रोकेंगे क्योंकि एक और दूसरा शेयर है जिसको भी हम लोगों ने आइडेंटिफाई किया था। बट इस शेयर में अगर देखो तो ये साढ़े छह सौ का हाई लगाया और फिर वहां से जब गिरावट हुई तो ये चार सौ रुपए तक आ गया था, और उसके बाद जब भागना शुरू किया तो चौदह सौ चौरासी का हाई लगाया है, वहां से करेक्शन हुई है, वापस से तेरह सौ अड़तालीस के पास बंद है। मेरा मुद्दा क्या था, मुद्दा ये था आप सब भी अच्छा शेयर पकड़ते हो बट कभी होल्ड नहीं कर पाते। इसको और एक एग्जाम्पल से समझते हैं, मल्टी बैगर सबको चाहिए, बट होल्ड कौन कर सकता है इसको? आप टाटा मोटर से ले सकते हो। दो सौ रुपए के टाइम से आप लोगों को बता रहे हैं कंपनी क्या कर रही है, किस तरीके से कर रही है, किस तरीके से आगे बढ़ना चाहती है। तो हर वीडियो में जो लास्ट वैल्यूएशन का पार्ट होता है ना, वो सबसे की पॉइंट होता है। बट प्रॉब्लम क्या होती है, लोग थंबनेल देखकर इन्वेस्ट करते हैं, जहां से सारी कहानी खराब होती है। और वो देखो आज आठ साल के हाई को ब्रेक किया है, छह सौ आठ रुपए का हाई था। तो क्या टाटा मोटर ने जो पैसा तिगुना किया, दो दिन में किया, चार दिन में, छह दिन में, आठ दिन में, नहीं ना, तरपाया तरसाया, तेजी मंदी, साइडवेज तो ऐसा हो गया कि लोग लगे अब तो हो गई भैया डेड कहानी है। कई लोग कह रहे थे कर्जा है, ये है, वो है, कई कहानी, लेकिन वो ये नहीं समझ पाए प्रमोटर कौन है, प्रमोटर ईमानदार है कि चोर है, कंपनी किस तरीके से कर रही है, कंपनी कहाँ आगे बढ़ रही है। तो ये कई सारी कहानियां जब जुड़ती हैं तब बनता है एक शेयर, जहां पे हमें पेशेंस के साथ होल्ड करना पड़ता है। वही नजरिया मैं आज की वीडियो में दूंगा। और ये शुरुआत थोड़ी सी लंबी हो गई है, बट ये कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ ना तो आपको समझने में आसान रहेगा और आप समझ पाओगे और अपने पोर्टफोलियो को रीचेक कर पाओगे कि नहीं ये तो सर ने बहुत अच्छी बात बताई है। तो प्रॉमिस है लास्ट तक देखिएगा, नजरिया और स्टॉक दोनों मिलने वाला है। तो जो लोग पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को फटाफट लाइक कर दीजिए, मोटिवेशन मिलता है, बहुत मेहनत लगती है कंटेंट को बनाने में। तो जो हमारे दो शेयर है ना, ईवी इंडस्ट्री के शेयर है, पहला है olectra greentech और दूसरा है jbm auto. मजे की चीज क्या है, मार्केट कैप से बड़ा ऑर्डर मिल रहा है, मार्केट कैप से ज्यादा। तो दोनों कंपनियों में इतना ज्यादा सिमिलरिटी है कि अगर आप नाम ना देखो तो शायद पता ना चले कि कौन सी कंपनी देख रहे हो। दोनों स्मॉल कैप, दोनों का मार्केट कैप दस से पंद्रह हजार करोड़ के पास, दोनों का प्राइस बारह सौ से तेरह सौ के पास। अब दोनों क्या बनाता है ये मैं थोड़ी देर में बताऊंगा और साथ में ये बताऊंगा कि आप कैसे मुनाफा कमा सकते हैं ओलेक्ट्रा से या जेबीएम से। तो कंपैरिजन करना पड़ेगा, राइट है, दोनों धुरंधर हैं, धमाकेदार हैं। तो स्टार्ट करते हैं कंपनी के बिजनेस से। तो सबसे पहले समझते हैं ओलेक्ट्रा, और मैं फिर से बोलूंगा बिजनेस नहीं समझेंगे तो स्टॉक गिरेगा, घटेगा, बीपी बढ़ता रहेगा। बिजनेस समझेंगे बीपी नहीं घटेगा बढ़ेगा। olectra greentech क्या कर रही है, इलेक्ट्रिक मोबिलिटी सेक्टर में ऑपरेट करती है। ये कंपनी मेनली दो सेगमेंट में काम करती है, इलेक्ट्रिक बस बनाती है और कंपोजिट पॉलीमर इंसुलेटर बनाता है। अब ध्यान से सुनिएगा, बस बनाती है। अब यही चीज को मैं लास्ट में जब समरी लाऊंगा ना तो पूरा दिमाग घूम जाएगा, याद रखिएगा। कंपोजिट पॉलीमर इंसुलेटर एक डिवाइस होता है जो जनरली पावर सेक्टर में इस्तेमाल होता है, इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट के प्रोटेक्शन के लिए। इसके डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है क्योंकि कंपनी का मेन बिजनेस है इलेक्ट्रिक बस बनाना। अब आगे जब सेगमेंट वाइज रेवेन्यू देखेंगे तो ये पॉइंट क्लियर होगा। कंपनी इलेक्ट्रिक बस बनाती है, यही इसका मेन काम है। तो पहले इस कंपनी का नाम gold stone tele services limited था। फेब 2008 में इसे चेंज करके गोल्ड स्टोन इंफ्राटेक लिमिटेड कर दिया और फाइनली 2018 में olectra greentech लिमिटेड। आप जब सड़क पे जाते होगे बहुत सारे बस पे देखा होगा, नहीं देखा होगा तो गौर कीजिएगा। इनकी सब्सिडरी कंपनी है Megha engineering and infrastructure limited, Hyderabad की कंपनी है, 1989 में शुरू हुई थी। मैन्युफैक्चरिंग और इंजीनियरिंग सेक्टर में कंपनी अपना नाम बनाई। तो अब तक हम लोग कंपनी के बिजनेस, पेरेंट कंपनी को जान चुके हैं। कंपनी का सेगमेंट वाइज रेवेन्यू ब्रेकडाउन देखें तो इलेक्ट्रिक बस से 82% का रेवेन्यू आता है और कंपोजिट पॉलीमर इंसुलेटर से 18% का। तो इलेक्ट्रिक बस क्यों बोला, आपको क्लियर हो गया ना कि वहीं पर फोकस करना है, मेजर रेवेन्यू वहीं से आ रहा है। बस कंपनी कैसे आगे बढ़ेगी जो एक समरी निकालूंगा वो लास्ट आपका विजन होगा। इसके प्रोडक्ट पे आते हैं तो electric bus V two, I X, X two, C X ये जो है और ये जो इंसुलेटर बनाते हैं वो पावर ट्रांसमिशन और डिस्ट्रीब्यूशन में इस्तेमाल होता है। रेलवे के लिए company turn, bracket tube, stay arm जैसा प्रोडक्ट बनाती है। इलेक्ट्रिक बस बनाने के लिए कंपनी को बैटरी का रिक्वायरमेंट होता है। इसके लिए कंपनी ने BYD से 2025 तक का एग्रीमेंट किया हुआ है। BYD China की एक ऑटोमोबाइल कंपनी है जो बैटरी भी सप्लाई करता है। इसी कंपनी से ओलेक्ट्रा बैटरी लेता है अपने इलेक्ट्रिक बस के लिए, ध्यान से। और कंपनी के पास 16 ऑपरेटिंग चार्जिंग स्टेशन है और 24 अंडर डेवलपमेंट में, ठीक है, 24 अंडर डेवलपमेंट में। इसके अलावा बिजनेस को एक्सपेंड करने के लिए कंपनी ने तेलंगाना गवर्नमेंट से 150 एकड़ लैंड एक्वायर किया है। इस लैंड पे कंपनी ईवी प्लांट बनाएगा। इस प्लांट से हर साल 10,000 बस बनाने का टारगेट है कंपनी का। अब तक हम लोग कंपनी के business, parent company, revenue breakup, product, charging station, business expansion plan देख चुके हैं। अब देखेंगे किसको, ऑर्डर बुक को। कंपनी का ऑर्डर बुक बहुत स्ट्रांग है, जो मैंने शुरू में कहा था मार्केट कैप से ज्यादा ऑर्डर बुक है। जून 2022 में 3328 ई बस का ऑर्डर मिला था। कंपनी को इस ऑर्डर का 12 से 15 मंथ में कंप्लीट करके देने का टारगेट है। 23 फरवरी 2023 को कंपनी ने एक्सचेंज को बताया कि कंपनी ने इंडिया में हाइड्रोजन बस लॉन्च किया है। ये बस कार्बन फ्री अल्टरनेटिव होगा ट्रेडिशनल पब्लिक ट्रांसपोर्ट के मुकाबले। एक बार फील करने पे 400 किलोमीटर ट्रेवल कर सकता है। नितिन गडकरी जी क्या करें, हाइड्रोजन, राइट, याद आया? तो गुड न्यूज कंपनी के लिए है। और इस पे हमारे मोटा भाई का नाम इस गुड न्यूज को सुपर से ऊपर बना दिया। जी हाँ, ओलेक्ट्रा के इस हाइड्रोजन बस में टेक्नोलॉजी पार्टनर रिलायंस है। इस न्यूज के बाद शेयर में और तेजी आई। फिर 1 मार्च 2023 को कंपनी ने एक और अनाउंसमेंट किया। इसमें कंपनी ने बताया कि उन्होंने ई टीपर लॉन्च किया है और लॉन्च करते ही फर्स्ट 20 ई टीपर का ऑर्डर मिल गया। फिर 6 मार्च 2023 को कंपनी ने बताया कि इन्हें तेलंगाना स्टेट रोड ट्रांसपोर्ट से इंट्रासिटी के लिए 500 बस का ऑर्डर मिला है और इंटरसिटी के लिए 50 बस का ऑर्डर मिला है। ये ऑर्डर इन्हें 16 मंथ में कंप्लीट करना है। तो ये कंपनी का तीसरा अनाउंसमेंट। इसके बाद 1 अप्रैल 2023 को कंपनी ने ईवे ट्रांस प्राइवेट लिमिटेड कंपनी का 26% स्टेक एक्वायर किया। Eve trans private limited electric vehicle को ऑपरेट और लीजिंग का काम करती है। यहाँ ध्यान देने की बात है, ओलेक्ट्रा और ईवे दोनों की पेरेंट कंपनी एक है, बस पेरेंट कंपनी ने अपना स्टेक कम करके ओलेक्ट्रा को स्टेक इसमें बढ़ा दिया है। तो इसे पॉजिटिव निगेटिव कुछ नहीं कह सकते। इसके बाद 20 मई को 2100 इलेक्ट्रिक बस का ऑर्डर मिला। 7 जुलाई को कंपनी को इक्यावन सौ पचास इलेक्ट्रिक बस का ऑर्डर मिला। फेब 2023 में बैक टू बैक ऑर्डर मिल रहे हैं कंपनी को, और ये ही है कंपनी के ग्रोथ के लिए अच्छी बात। स्मॉल कैप की एनालिसिस की एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने कुछ चीजें कही थी, आएंगे लर्निंग। तो यहां तक हम लोग कंपनी के बिजनेस, पेरेंट कंपनी, कई सारी चीजों को देख चुके हैं। अब कंपनी के फाइनेंशियल को समझते हैं। यहां पर एक और चीज ऐड कर दूं, बस ये समझ लो एक लाइन में कि ये जो ओलेक्ट्रा है, इनका जितना मार्केट कैप है उससे ऊपर का ऑर्डर बुक है इनके पास, ठीक है ना। लेकिन अब फाइनेंशियल पे आने से पहले जेबीएम ऑटो का बिजनेस समझ लेते हैं। तो स्टार्टिंग में ही बताया था जेबीएम ऑटो भी ऑटोमोटिव मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस में एंगेज्ड है। ये company seat, metal component, tools, dies, modules, buses, bus के स्पेयर पार्ट, एक्सेसरीज का मैन्युफैक्चरिंग और सेलिंग करती है, राइट। और इसके अलावा बसेस का मेंटेनेंस का कॉन्ट्रैक्ट भी लेती है। तो अगर इनके बिजनेस को एक लाइन में आसान तरीके से समझें तो ये कंपनी इलेक्ट्रिक बस के साथ उसके पार्ट्स, टूल्स और कई ऑटोमोटिव पार्ट भी डिजाइन करती है, मैन्युफैक्चर करती है। और इसके क्लाइंट को देखें तो Ashok Leyland, Toyota, Force, Skoda, Tata Motors, Honda, Nissan, Renault जैसे बिग नेम है। इनके रेवेन्यू ब्रेकअप देखें तो 89.89% रेवेन्यू आता है प्रोडक्ट सेलिंग से, 2.37% आता है सर्विसेज से, 7.74% रेवेन्यू आता है अदर ऑपरेटिंग एक्टिविटी से। तो रेवेन्यू बाइफर्केशन को थोड़ा और डिटेल में समझते हैं। कंपोनेंट से आता है 67.62, बसेस से आता है 23.83 और टूल्स एंड अदर सर्विस से आता है 8.54। तो बस में कौन आगे, कमेंट में बताइए, बस के ऑर्डर में कौन आगे और कंपोनेंट के ऑर्डर में कौन आगे, ये फर्क है। यही होता है गेम, ध्यान से, इसलिए कहते हैं समरी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो जेबीएम ऑटो इंडिया का पहला 100% इलेक्ट्रिक बस लॉन्च किया जिसका नाम था इको लाइफ, और कंपनी इको लाइफ बस का फर्स्ट बैच डिलीवर किया था नवी मुंबई को। कंपनी का टारगेट है 2025 तक बस डिवीजन में नंबर वन डोमेस्टिक प्लेयर बनने का। मगर जेबीएम ऑटो के पास काफी अच्छे क्लाइंट हैं, मगर 2021 के बाद से कोई बिग ऑर्डर नहीं मिला है। हम सोचते हैं बट ऑर्डर तो मिलना चाहिए ना। वहीं दूसरी तरफ ओलेक्ट्रा के पास लाइन लगी हुई है <laughs> मार्केट कैप से ज्यादा। यही है बिग डिफरेंस दोनों कंपनी के बीच। तो यहां तक आप कंपनी के बिजनेस को समझ गए होंगे। अब आते हैं फाइनेंशियल पे, और तब करेंगा मैं अपनी भाई वाली बात जो नजरिया बदलेगा। और दोनों फाइनेंशियल को एक साथ देखेंगे, स्क्रीन पर दोनों का डेटा एक साथ देखेंगे तो आप बहुत अच्छे से कंपेयर कर पाएंगे। ओलेक्ट्रा का 10 ईयर का कंपाउंडिंग सेल ग्रोथ है 32%, प्रॉफिट ग्रोथ है 41%। जेबीएम का 10 ईयर का कंपाउंडिंग सेल ग्रोथ है 13%, प्रॉफिट ग्रोथ है 14%। मतलब पास्ट 10 ईयर के बेसिस पर कौन अच्छा है? ओलेक्ट्रा। ओलेक्ट्रा का year over year quarterly sale growth है 38.60%, प्रॉफिट ग्रोथ है 52%। जेबीएम ऑटो का year over year quarterly sale growth है minus five point eight zero percent, profit growth है minus sixty seven point two zero percent. तो यहाँ कौन आगे है?
ओलेक्ट्रा ही आगे है। रिटर्न रेशियो देखें तो ओलेक्ट्रा का आरओसी है 13.30%, 5 ईयर का एवरेज आरओसी है 5.74%, आरओई है 8.11%, 5 ईयर का एवरेज आरओई है 2.72%। और जेबीएम पे आते हैं तो इनका आरओसी है 11.80%, 5 ईयर का एवरेज आरओसी है 12.60%, आरओई है 12.90%, 5 ईयर का एवरेज आरओई है 13.40%। रिटर्न रेशियो में ओलेक्ट्रा का आरओसी और आरओई अपने 5 ईयर के एवरेज से ऊपर है और वहीं पर जेबीएम का क्या है, 5 ईयर के एवरेज से नीचे है। मतलब यहाँ भी कौन सही है, ओलेक्ट्रा सही है। अभी पहले आप बताइए क्या लग रहा है, ओलेक्ट्रा ज़्यादा फ्यूचर के लिए अच्छा है या जेबीएम पे? क्योंकि अब मेरी बात आने वाली है, मैं चाहूँगा आप कमेंट में बताएं, तब मज़ा आने वाला है। ओलेक्ट्रा का डेट टू इक्विटी है 0.16 और जेबीएम का डेट टू इक्विटी है 1.65, मतलब ओलेक्ट्रा पे कर्ज कम है और जेबीएम पे कर्ज ज़्यादा है। अगेन ओलेक्ट्रा यहाँ बाजी मार रहा है। तो यहाँ तक आप क्या देखे, बिजनेस देखे, ऑर्डर देखे, फाइनेंशियल देखे। अब आते हैं वैल्यूएशन पे। ओलेक्ट्रा का करंट पी है 154, इंडस्ट्री का जो पी है वो है 93.5, मतलब इंडस्ट्री पी के मुकाबले महंगा है। पीजी रेशियो 3.14, दोनों वैल्यूएशन पे ओलेक्ट्रा महंगा है। जेबीएम पे आता है तो करंट पी है 128 और इस इंडस्ट्री का पी है 29.40। तो यहाँ पे आपने नोटिस किया ओलेक्ट्रा के केस में इंडस्ट्री पी कुछ और था और jbm auto के केस में कुछ और। इसकी वजह है ओलेक्ट्रा बसेस बनाता है, इसलिए उसे हेवी ऑटोमोबाइल मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री में रखा गया है। और jbm auto का मैक्सिमम रेवेन्यू कंपोनेंट से आता है, तो jbm auto को ऑटोमोटिव पार्ट इंडस्ट्री में रखा गया है, इसलिए दोनों का पी अलग है। ये काफी छोटा पॉइंट है लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है और यही मैं डिस्कस करने वाला हूँ। तो इंडस्ट्री पी के बेसिस पर jbm auto और भी महंगा है। jbm auto का पीजी रेशियो 10.6 है, मतलब भैया और भयंकर महंगा। ओवरऑल सभी पॉइंट को समरी करें तो ओलेक्ट्रा का business, order book, financial JBM से अच्छा है। वैल्यूएशन के बेसिस पर दोनों महंगे हैं, मतलब इसमें इन्वेस्टमेंट करने के लिए हमें गिरावट का वेट करना है। यहां तक तो पॉइंट क्लियर है। अब हम आते हैं समरी पर। जैसा कि समरी ये है कि ये दोनों क्या है, स्मॉल कैप की कंपनी है। अब दोनों स्मॉल की कैप की कंपनी है, एक बना रही है बस, दूसरी बना रही है उसके पार्ट्स, मैक्सिमम बिजनेस। वो चाहती है नंबर वन बनना, तो हम भी चाहते हैं नंबर वन बनना, बट हमारे नंबर वन बनने से नहीं होगा, हमारे पास ऑर्डर बुक आएगा तभी होगा। तो उसमें अभी आगे चल रहा है ओलेक्ट्रा। कल के डेट में गेम चेंजर जेबीएम कुछ ऐसा लेकर आए और वो आगे बढ़े तो वो अलग बात है। बट कहानी क्या है, कहानी जो हमने स्मॉल कैप की वीडियो जो इधर में नई लर्निंग सिखाई है, जिसमें हमने कहा था कि दो स्मॉल कैप के अंडर वैल्यू स्टॉक हैं, कैसे सोचते हैं, तो हमने क्या बताया, इनके पास क्या है, अभी पूरा मार्केट खाली पड़ा है। पूरा मार्केट खाली का पड़ा का मतलब क्या हुआ, इंडिया में अगर आप ईवी बसेस देखो तो अभी बहुत स्पेस है, बहुत डिमांड है। तो अब जैसे जैसे डिमांड बढ़ेगी, जिसके कारण इनके ऑर्डर बुक तेजी से बढ़ रहे हैं, जैसे 2020, 2021, 2022, 2023, सालों साल ऑर्डर बुक बढ़ते जा रहे हैं, बराबर है। तो वो जितनी तेजी से बढ़ेंगे तो एक स्मॉल कैप की कंपनी को मिड कैप की कंपनी की तरफ बनने के लिए दौड़ना है, क्योंकि अच्छी स्मॉल कैप की कंपनी ही मिड कैप बनती है, फिर मिड कैप से लार्ज कैप बनती है, राइट है। तो यानी अगर अभी हमारे इंडिया में समझो 1 लाख बस की रिक्वायरमेंट है ईवी के लिए, बट अभी लोग ईवी तो पे आ नहीं रहे, तो वहां पर अगर 10,000 हुआ तो इनके पास 90,000 की तो जगह खाली है ना। वो क्या है? वो है इनका ग्रोथ। बट उसी ग्रोथ में कहानी आती है जो सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे शुरू में मैंने ओलेक्ट्रा के साथ डिस्कस किया था कि क्या इनके पास ऑर्डर बुक उस समय नहीं था जब इन्होंने नौ सौ रुपए का हाई बनाया था और फिर वहां से गिरकर 400 आया। तो ये एक मार्केट है जहां पे मार्केट बहाना ढूंढता है अपने वैल्यू को एडजस्ट करने के लिए। अभी क्या है, स्मॉल कैप मिड कैप के शेयर फट रहे हैं, ये भी फट रहा है, गुड न्यूज भी आ रही है। उस समय 900 के पास भी गुड न्यूज थी, ध्यान से समझिएगा। बट कहानी क्या है, जैसे ही चीजें सेटल होंगी या सेचुरेट होंगी वहां पर वापस से मार्केट बहाना ढूंढेगा, बहाना ढूंढेगा उसको एडजस्ट करने के लिए। तो अब आपको अगर इतनी नॉलेज और समझ होगी कि मैं ओलेक्ट्रा क्यों खरीद रहा हूं और जेबीएम क्यों खरीद रहा हूं, तो आपकी पिक्चर क्लियर रहेगी, जिसमें आप समझ के चलोगे कि ओके अगर मैं लेना चाह रहा हूं तो मुझे गिरावट में लेना है, अगर मैं लेना चाह रहा हूं तो मुझे ये समझ के चलना है कि महंगा शेयर है, अगर लेना चाह रहा हूं तो हम ये समझ रहे हैं कि एसआईपी मोड अच्छा है, अगर लेना चाह रहा हूं तो हमें माइंड प्रिपेयर रखना पड़ेगा कि कोई चीज लगातार ऊपर नहीं जाती। तो वहां पर जब हम इतनी सारी चीजों के एनालिसिस डिटेल में करते हैं और खुद के बॉस बनते हैं, खुद के मालिक बनते हैं, तब एक सही डिसीजन लेते हैं, ना कि किसी के कहे सुने में इन्वेस्टमेंट नहीं होती। सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो ट्रेडर या इन्वेस्टर की है, वो कहे सुने में करते हैं, फिर दूसरों को ब्लेम करते हैं। दैट्स द बिग रीजन मैं हमेशा कहता हूँ वीडियो को लास्ट तक सुनो। बट सबसे बड़ी हमारी इंडिया में समस्या है, लोग इन्वेस्टमेंट में 5 मिनट नहीं दे सकते और एक 5000 का मोबाइल खरीदने के लिए 5 दिन बर्बाद कर देंगे, 5 जगह आर एन डी करेंगे, 500 लोगों से पूछेंगे, लेकिन जहां पर 5 लाख की इन्वेस्टमेंट करनी है वहां पर 5 मिनट देना उन्हें सबसे मुश्किल काम लगता है और यही सबसे बड़ा दुर्भाग्य है जिसके कारण ट्रेडर या इन्वेस्टर लॉस में है। बट मैंने अपनी तरफ से एक बेहतरीन एनालिसिस देने की कोशिश की, आपके सोच को बदलने की कोशिश की, क्योंकि जब हम इस तरीके से सोचते हैं ना तो हम अपने पोर्टफोलियो को दूसरे शेयर को भी देख पाते हैं कि अच्छा मेरे पोर्टफोलियो में ये शेयर है तो अब ये कंपनी क्या कर रही है। जैसे हम ये उम्मीद करते हैं कि ओलेक्ट्रा अच्छा रिटर्न देगा, जेबीएम अच्छा रिटर्न देगा या आने वाले 5 साल में भी अच्छा रिटर्न देगा। क्यों देगा? गिरावट होगा, वापस से और जाएगा, क्या ये जिंदगी भर 1000-1200 ही रह जाएगा? ये बताओ। नहीं ना, और ऊपर जाएगा ना, बट क्या आज ही चला जाएगा? आज ही नहीं जाएगा ना। तो वहां पर उनका मार्केट साइज क्या है, किस तरीके से ऑर्डर बुक मिलता है, कंपनी किस तरीके से करती है। तो हम अपने पोर्टफोलियो में रखे शेयर को जब इस तरीके से डिटेल में देखते हैं ना तो पूरा नजरिया बदल जाता है, पूरी सोच बदल जाती है और तब हम शेयर को होल्ड कर पाते हैं। क्या आप इस तरीके से सोचते हो? कमेंट में जरूर बताइए और वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कमेंट शेयर कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, मोटिवेशन दीजिए जिससे बेहतर कर सके।